बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम keri ki chutney बनाएंगे। ये बहुत मज़े का लगता है, खट्टा खट्टा keri का chutney. आप भी बनाकर खाएं। इसके लिए हम लेंगे 2 keri, देखिए इस तरह की 2 keri लेंगे, और 3 चम्मच सरसों का तेल और 4 जबा लहसुन, आधी चम्मच चाय की चम्मच से आधी चम्मच कुटी लाल मिर्च और आधी चम्मच नमक। बस 4-5 चीज़ों से ये बन जाता है। सबसे पहले हम keri को छील लेंगे। छील कर अच्छी तरह से छोटा छोटा काट लेंगे। अभी keri का मौसम है, आप लोग भी बनाकर खाया करें, बहुत मज़े का लगता है। दाल चावल के साथ, रोटी के साथ, पकौड़े के साथ, जिसे खट्टा पसंद है वो खाएं बनाकर। सारे छिलका निकाल लेंगे हम इस तरह से छील के। देखिए सारा छिल चुका है। अब इसे काटेंगे छोटा छोटा। इसके बीज को नहीं डालना है, बीज को फेंक देंगे। इसी तरह से हम सारा दोनों keri को काट लेंगे छीलकर। देखिए सारा कट चुका है। दूसरा keri भी इसी तरह से छीलकर काटेंगे। ये कट चुका है सारा। अब ब्लेंडर में थोड़ा सा पानी डालेंगे और दोनों keri डालेंगे कटा हुआ।
और लहसुन डालेंगे, कुटी लाल मिर्च, नमक, ये दोनों भी डालेंगे इसमें और इसे ब्लेंड कर लेंगे अच्छी तरह से। ये बहुत जल्दी बन जाता है, बहुत मज़े का होता है, आप लोग भी बनाया करें। आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, बेल बटन दबाना ना भूलें। देखें ब्लेंड हो चुका है। अब इसे एक बाउल में निकाल लेंगे। अब इसमें सरसों का तेल डालेंगे। तेल डाल के अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। ये keri का chutney तैयार है। ये तैयार हो चुका है। अब इसे डिश आउट करेंगे। आप भी बनाएं, खाएं, खुश रहें, अपने अपने घरों में आबाद रहें। हमें भी दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।